नमस्कार, आप देख रहे हैं News State और मैं हूं आपके साथ सोनी। Manipur फिर हिंसा की आग में जल रहा है। भारत का पूर्वोत्तर का यह राज्य उग्रवादियों से परेशान है। यहां पर इम्फाल के पश्चिम जिले में रविवार को उग्रवादियों ने हमला किया, जिसमें एक महिला समेत दो लोगों की मौत हो गई। वहीं एक आठ साल की मासूम और एक पुलिस ऑफिसर समेत नौ लोग घायल हो गए। पुलिस ने बताया कि उग्रवादियों ने पहाड़ी के ऊपरी इलाके के Koutruk और कडाबंड घाटी के निचले इलाके में फायरिंग की और ड्रोन से भी हमला किया। अचानक हुए इस हमले की वजह से महिलाओं, बच्चों और बुजुर्गों सहित कई लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भागने के लिए मजबूर होना पड़ा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नौ घायलों में से पांच को गोली लगी है, जबकि बाकी को बम के छर्रे ले गए। वहीं स्थानीय लोगों ने दावा किया है कि हमले में ड्रोन बम का इस्तेमाल हुआ है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पेनियल में बीजेपी प्रवक्ता टी माइकल एल हाकोकिप के घर पर आग लगा दी गई। हाकोकिप ने एक्स पर वीडियो शेयर करते हुए आरोप लगाया है कि यह काम कुर्की के लोगों का है। हाकोकिप ने कहा कि उनके घर पर एक साल में तीसरी बार ये हमला हुआ है। पिछले हफ्ते भी तीस से ज्यादा हथियारबंद लोगों ने कई राउंड फायरिंग की थी। कुर्की में जो समुदाय के लोगों ने इकतीस अगस्त को Manipur में चुराचांदपुर में, काकाकोपी में और ट्रोगुलगोपाल में रैलियां निकाली। इन संगठनों की मांग है कि Manipur में अलग कुकीलैंड बनाया जाए, जो केंद्र शासित प्रदेश है। वहीं आपको बता दें, इन संगठनों का कहना है कि पांडुचेरी की तर्ज पर विधानसभा के साथ एक केंद्र शासित प्रदेश बनाना ही राज्य को जातीय संघर्ष से बाहर निकालने का एक लौता रास्ता है। Manipur में निकाली गई रैलियां में सीएम biren singh ने न्यूज एजेंसी पीटीआई को दिए गए इंटरव्यू का विरोध किया गया। पीटीआई के दिए गए इंटरव्यू में मुख्यमंत्री ने कुर्की समूहों को अलग प्रशासन यानी कि कुर्कीलैंड की मांग को खारिज कर दिया। सीएम बीरेन ने कहा कि वे राज्य की पहचान को कमजोर नहीं होने देंगे। बीरेन मैतेई समुदाय से आते हैं। इस जिस इलाके में कुर्की रहते हैं उस क्षेत्र के लिए एक विशेष विकास पैकेज देने का आश्वासन दिया है। इसके अलावा सीएम बीरेन ने एक और अन्य वायरल ऑडियो पर भी बवाल मचा है। इस ऑडियो को सीएम biren singh का बताया गया है। ऑडियो में Manipur में मई दो हज़ार तेईस में जारी हिंसा पर आपत्तिजनक टिप्पणियां सुनाई दे रही है। हालांकि Manipur सरकार का कहना है कि ऑडियो क्लिप में मुख्यमंत्री की आवाज से छेड़छाड़ की गई है। यह हिंसा से प्रभावित राज्य में शांति की पहल को पटरी से उतारने के लिए किया जा रहा है। वहीं पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। Manipur में तीन मई दो हज़ार तेईस से कुकी और मैतेई समुदाय के बीच आरक्षण को लेकर हिंसा चल रही है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार हिंसा की अब तक दो सौ छब्बीस लोगों की मौत हो चुकी है और ग्यारह सौ से ज्यादा लोग घायल हुए हैं, तो वहीं पैंसठ हजार से ज्यादा लोग अपना घर छोड़ चुके हैं।
Manipur की आबादी करीब 38 लाख है। यहाँ तीन प्रमुख समुदाय हैं, मेतई, नगा और कुकी। और मेतई ज्यादातर हिंदू हैं। नगा कुकी ईसाई धर्म को मानते हैं तो वहीं एसटी वर्ग में आते हैं। इनकी आबादी करीब 50 प्रतिशत है। वहीं राज्य के करीब 10 प्रतिशत इलाके में फैले इम्फाल घाटी मैतई समुदाय बहुल ही है। वहीं बता दें कि नागा कुकी की आबादी करीब 34 प्रतिशत है। ये लोग राज्य के करीब 90 प्रतिशत इलाके में रहते हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि मैतई समुदाय की मांग है कि उन्हें भी जनजाति का दर्जा दिया जाए। समुदाय ने इसके लिए Manipur हाईकोर्ट में याचिका लगाई। तो वही समुदाय की दलील थी कि 1949 में Manipur का भारत में विलय हुआ था, उससे पहले भी उन्हें जनजाति का ही दर्जा मिला हुआ था। इसके बाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से सिफारिश की कि मैतई को अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी में शामिल किया जाए। वहीं मैतई जनजाति वाले लोग मानते हैं कि सालों साल पहले उनके राजाओं ने myanmar से कुकी को युद्ध लड़ने के लिए बुलाया था, उसके बाद ये स्थायी निवासी हो गए। इन लोगों ने रोजगार के लिए जंगल काटे और अफीम की खेती करने लगे। इससे Manipur ड्रग तस्करी का ट्रायंगल बन गया। यह सब खुलेआम हो रहा है। तो वहीं इन्होंने नागा लोगों से लड़ने के लिए आर्म्स ग्रुप बनाया। बाकी दोनों जनजाति मैतई समुदाय को आरक्षण देने के विरोध में है। इनका कहना है कि राज्य की 60 में से 40 विधानसभा सीट पहले से ही मैतई बहुल इम्फाल घाटी में है। ऐसे में एसटी वर्ग में मैतई को आरक्षण मिलने से उनके अधिकारों का बंटवारा होगा। बता दें कि Manipur के सात विधायकों ने में से 40 विधायक मैतई और 20 विधायक नागा कुकी जनजाति से हैं। अब तक 12 सीएम में से दो ही जनजाति से रहे हैं। इस वीडियो में फिलहाल अभी के लिए इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें आप कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।